आज मैं फिर से आप लोग के लिए एक और वीडियो बना रहा हूँ निसान MAGNITE के ऊपर में, क्योंकि बात ही कुछ ऐसी हो गई है। ASEAN NCAP मतलब new car assessment programme for South East Asian countries ने निसान MAGNITE का क्रैश टेस्ट किया है और इस क्रैश टेस्ट में पाया है कि निसान MAGNITE की 4 स्टार safety rating है। ये क्रैश टेस्ट रिजल्ट्स आने से पहले ही निसान MAGNITE ऑलरेडी इंडिया में हिट हो चुकी है। इन 30 डेज में जब से ये गाड़ी लॉन्च हुई है तब से लेके आज तक लगभग तीस हज़ार बुकिंग्स हो चुकी हैं। मतलब आप समझ लीजिए कि एक हज़ार बुकिंग पर डे इस गाड़ी की हो चुकी है। तो ऑलरेडी मार्केट में ये गाड़ी हिट है। आ, लेकिन जो लोग अभी तक इस गाड़ी को इसलिए नहीं बुक कर रहे थे क्योंकि इसकी क्रैश टेस्ट रेटिंग नहीं आई है, अभी इसका क्रैश टेस्ट नहीं हुआ है और वो सेफ्टी को अपना एक बाइंग डिसीजन में एक पैरामीटर रख रहे थे, तो उन लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ प्लीज़ अभी इस क्रैश टेस्ट रेटिंग को देखकर आप इस गाड़ी को बुक मत कर दीजिएगा। ऐसा क्यों, उसका रीज़न मैं अभी आपको बताता हूँ। वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा और चैनल को मेरे सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए, ASEAN NCAP जो है उसकी crash test rating Indian market के लिए एप्लीकेबल नहीं होती है। ये क्रैश टेस्ट रेटिंग है साउथ ईस्ट एशिया में जो गाड़ियां बिकती हैं उनके लिए। ASEAN NCAP जो है वो मलेशिया की गवर्नमेंट और ग्लोबल एनकैप के बीच में एक ज्वाइंट वेंचर है जो सिर्फ वहाँ साउथ ईस्ट एशिया में बिकने वाली कारों को टेस्ट करता है और उनकी उनकी safety rating देता है। इंडिया में बिकने वाली गाड़ियों की जो safety rating है वो सिर्फ ग्लोबल एनकैप देता है under the safer cars for India programme. तो इसलिए इस safety rating को हम डायरेक्टली इंडिया में बिकने वाली निसान MAGNITE पे अप्लाई नहीं कर सकते हैं। लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं हुआ कि ये safety rating बिल्कुल बेकार है, इससे हमको कुछ भी अंदाज़ा नहीं लगेगा। देखिए, ऐसा है कि निसान MAGNITE का जो प्रोडक्शन है वो अभी सिर्फ इंडिया में ही हो रहा है और इंडिया से ही गाड़ियाँ बाहर भी एक्सपोर्ट की जाएंगी। तो जहाँ तक मुझे लगता है कि ये गाड़ी जो टेस्ट के लिए गई होगी वो इंडिया में ही मैन्युफैक्चर हुई होगी। तो मैंने क्या किया, सबसे पहले तो देखा कि ये जो ASEAN NCAP है वो गाड़ियाँ सेलेक्ट कैसे करता है टेस्ट करने के लिए। तो मैं ASEAN NCAP की वेबसाइट पे गया, वहाँ पर मैंने देखा इनका व्हीकल सिलेक्शन का जो क्राइटेरिया है उसमें यह है कि जो सबसे बेस मॉडल होता है उसको ये लोग सेफ्टी टेस्ट के लिए, अपना जो क्रैश टेस्ट है उसके लिए सेलेक्ट करते हैं। तो ये तो एक चीज़ हो गई। तो अब मैं फिर देखा, मैंने देखा कि निसान जो है साउथ ईस्ट एशिया में कहाँ कहाँ गाड़ियाँ बेचता है। तो मैंने निसान की जो मलेशिया की वेबसाइट है उस पर चेक किया तो वहाँ पे निसान MAGNITE नहीं थी। फिर इंडोनेशिया में अभी ये लॉन्च हुई है तो मैंने इंडोनेशिया की वेबसाइट चेक की, निसान की इंडोनेशिया की वेबसाइट, तो वहाँ पे निसान MAGNITE थी और वहाँ पे तीन मॉडल थे निसान MAGNITE के। एक था आपका अपर 1.0 टर्बो एमटी, दूसरा था प्रीमियम 1.0 टर्बो एमटी और तीसरा था प्रीमियम 1.0 टर्बो सीवीटी। तो जो इसका बेस मॉडल हुआ वो हुआ अपर 1.0 टर्बो एमटी। उसका जो कर्ब वेट है वो है 1014 किलोग्राम। उसके बाद मैंने जो इंडिया की जो निसान MAGNITE है उसका ब्रोशर चेक किया, उसके ब्रोशर में भी जो टर्बो वाला मॉडल है उसका जो कर्ब वेट है वो 1014 केजी दिया हुआ है। तो इन दोनों मॉडल्स के जो मॉडल इंडोनेशिया में बिकने वाला है और जो इंडिया में बिकने वाला है, दोनों के कर्ब वेट टर्बो वाले वर्जन के जो है सेम दिख रहे हैं। तो इससे ये तो अंदाज़ा लगता है कि जो स्ट्रक्चर होगा और जो सेफ्टी पैक होगा, जो सेफ्टी फीचर्स होंगे वो दोनों गाड़ियों में सेम होंगे। इस, इसकी प्रोबेबिलिटी काफ़ी ज़्यादा है।
तो ये तो एक पॉइंट हो गया। दूसरा पॉइंट ये है क्योंकि निसान का ये जो प्रोडक्ट है, ये मैंने पहले भी बोला था, अपने वीडियो में भी बोला था पिछले वीडियो में, कि ये इंडिया के लिए एक मेक और ब्रेक प्रोडक्ट है। तो निसान ऐसा करेगा कि एक कार यहीं पर दो तरह की कारें बनाएगा, एक जो है बाहर के लिए ज़्यादा अच्छी क्रैश रेटिंग वाली और इंडिया के लिए ख़राब क्रैश रेटिंग वाली। इसके चांसेस मुझे कम लग रहे हैं। हालांकि ऐसा हो भी सकता है, प्री पहले बड़े बड़े मैन्युफैक्चरर्स ने भी ये काम किया है कि इंडिया में ही कार बनाते हैं और इंडिया की जो क्रैश रेटिंग रहती है इंडिया वाले मॉडल की वो कम रहती है और जो फॉरेन वाले मॉडल की रहती है वो क्रैश रेटिंग ज़्यादा रहती है। ऐसा करना तो ठीक नहीं होता है, लेकिन इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि अभी आप सावधान रहें। अभी अभी आप इस क्रैश रेटिंग को अपने बाइंग डिसीजन का एक फैक्टर मत बनाइए। ऑलरेडी जनवरी आ चुका है, जो प्राइस हाइक होना था वो तो ऑलरेडी हो चुका है। तो जहाँ तक जब जैसे आपने अभी तक वेट किया वैसे आप कुछ दिन और वेट कीजिए। कुछ दिनों में हो सकता है कि ग्लोबल एनकैप भी जो India spec वर्जन है, क्योंकि वो वो क्लियर बताता है कि हम लोग India spec वर्जन को क्रैश टेस्ट कर रहे हैं, तो हो सकता है ग्लोबल एनकैप भी क्रैश टेस्ट रेटिंग निकाले। और अगर यही यही जो क्रैश टेस्ट है वो आपका निसान ने जो गाड़ी भेजी है वो India spec होगी, निसान खुद ही सबको बताएगा कि ये जो हमारी गाड़ी है वो फोर स्टार safety rating वाली गाड़ी है। क्योंकि आपने देखा होगा जैसे महिंद्रा की गाड़ी जो X U V three hundred है उसकी जब क्रैश टेस्ट रेटिंग आई तो पूरे एड्स में हर जगह आया। वैसे ही आपका टाटा नेक्सन हो गई या टाटा की आपकी टियागो हो गई, ये सारी गाड़ियाँ कंपनी खुद बताती है। तो आप कुछ दिन वेट कीजिए अगर आप क्रैश टेस्ट रेटिंग को क्राइटेरिया बना रहे हैं, क्योंकि बिना ये रेटिंग आए ही ऑलरेडी आप देख रहे हैं कि तीस हज़ार बुकिंग्स हो चुकी हैं, तो हर आदमी उसको नहीं बनाता है क्राइटेरिया। लेकिन जो लोग बना रहे हैं उनके लिए मेरी यही सलाह है कि अभी आप रुकिए, थोड़े दिन वेट कीजिए। और हाँ, इस क्रैश टेस्ट की रिपोर्ट जैसे ही आएगी वैसे मैं आपके लिए उस पर एक डिटेल वीडियो बना के लाऊंगा कि क्रैश टेस्ट में रिपोर्ट में डिटेल में क्या क्या है। तब तक के लिए इंतजार कीजिए। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि मैं ऐसे ही वीडियो आपके लिए बनाता रहूं। और हाँ, ये जो बेल आइकन है इसको ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि आपको मेरे सारे वीडियोज़ की नोटिफिकेशन टाइम से मिलते रहे। Bye bye.